नमस्कार साथियों एगरी थिंकर्स के लर्निंग प्लेटफोर्न पर आप लोगों का एक और पार स्वागत है दोस्तों अभी जो है मैंने जब मेरी इंटर्मीडियेट के लिए लास्ट वीडियो यानि अभी हाल में ही आई थी साथ 10 अगस्त को तो उसमें मैंने वो जनरल हिं जिसको आप पूरा नहीं कर पाए हैं मैंने आप लोगों से कहा था कि इंटर्मीडियेट की वीडियो तभी आएगी हमारे चैनल पर जब आप 90 सब्सक्राइबर कंप्रीट करेंगे लेकिन आप लोगों ने नहीं किया ठीक है अभी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हू के लिए मैं लेकर आया हूँ और काफी लोग क्या है वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं बहुत ऐसे हैं जो वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं वह भी उस बात को अप्रूब भी करेंगे पहले हम आप लोगों की क्लास तो देखिए आज हम मेन टॉपिक कौन साल आए हैं क्रिसी रसायन विग्यान जो 12 में पढ़ाई जाती है कछा 12 क्रिसी में इसमें एक बहुत ही इंपोर्टेंट चैप्टर है भौतिक एवं रसायनिक परिवर्ण ठीक है इसे पहले कमेश्ट्री की एक वीडियो में आपको प् डिसकस करेंगे और यह चैप्टर तो दोस्तों सिर्फ एक पेज का है लेकिन इस वीडियो में मैं उन चीजों को भी आपको यानि स्क्रीनिंग करूंगा आपके सामने पताएंगे हम जो मुझे इसके पहले जो लेक्चर वन था इंट्रोडक्ट्री प्लास उसमें बताना च भात वेक्ट्चर है बहुत ही गंपर स्वेटन इसके बाद हम देख लेते यह देखिए फैले वर्गी करण यह पहले दिखिये विज्यान साइंस एंडियौन हींदी में जो विःज्यान लीखा जाता है यह आगर इस सब्ध को Theostat करें को फिर शार्व होता है सब्दू करता है विशेया maxim का मतलव होता है विशेष घ्राण इस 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 खाम करता है क्या special knowledge ठीक है और यह संस्कृत भासा के सब्द देखिए विज्ञान जो सब्द है यह संस्कृत भासा के सब्द विज्ञानम से निकला है और यह विज्ञानम जो है यह रिगवेद जो है हमारा जो सबसे पुराना वेद है उसमें रिगवेद वो है उसी में इसका उलेख किय सण्क्रित भाषा का सब्द तीक है जो इंग्लिभ स्टर्म उसका होता है सिए सॉई यह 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 तीन भासा ठीक लेटीन वाट एक साइटिया वहां से निकला है देखिए शॉई सब्द साइटिया से निकला और उसका अर्थ होता है जैसे विज्ञान का परिवासा ही होता है सुसंगठीत सुववस्थित ग्यान जो होगा उसी को भी ज्यान करेंगे अब इसके आप प्लैसिफिकेसन देखें अब अब अग्रिकल्च्राल कमिस्टी के फादर मैंने आपको काफी वीडियो से बताए जे बी लिबिद हो गी ठीक है तो वह भी है प्याद रखेंगी अब देखिए यह पर दो होता है फीजिकल्स सायंस और यहां पर वाई लोजी यानि जीव विज्ञान भाति की विज्ञान और जीव और जीव विज्ञान अब देखिए फिजिकल साइस में चार आपका आता है फिजिक्स केमिस्टी जियोलोजी और एस्ट्रोनोमिक यानि भौतिकी रसायन विज्ञान भूगर विज्ञान खगोल विज्ञान अब भौतिकी जो है यह संस्कृत भाज़ा का सब्त है भौतिकी वह भी आप याद रख वह रसायन विज्ञान हों का देखिए रसायन ठीक है इसका हम संधी भी छेद करें तो रसायन का अर्थ होता है रस प्लस आयन यानि उसमें रस रसों का यानि जो केमिकल्स होंगे लिक्विड वाले उनका अध्यान किया जाता है तो वहां पे अब देखिए भूगर विज् जन्तुओं का देखिए अन्वनसपतियों का देखिए जैसे रोग वगएरा का जीवाड वगएरा का इसमें से जो आपके काम का है वह है विजकल साइंस बाइलोजी माइक्रो बाइलोजी जुलोजी बॉट्टनी यह जो चारों है यह आप से नहीं पूछा जाएगा अब देखिए हम हम भौती की तथा रासायनिक परिवर्तन भी लाएं उसको हम अभी डिसकस करेंगे यह देखिए पदार्थ जो है यह मैं आपको पता चुका हूँ पीसली वीडियो में लेकिन फीर हम एक बार देख लेते हैं यहां पर मैं काफी सारी पुस्तकों से जानकारिया जो है वह यहां पर संकलित करता हूं प्लस अपने भीजानकरिया पर हम लाते हैं किसी एक कुस्तक से आपको नहीं बताया जाता है यहां पर पदात भौतिक वर्गी करण रसायनिक वर्गी करण भौतिक वर्गी करण में ठोसद्राव गैस और इसके अलावा भी काफी सारे वाइस होते हैं वाइस तेस जो मैंने आपको इसके पिछले वीडियो में बताया थोसद्रों गैस प्लाज्मा भी इसी अनि बोस्ट आइस्टीन कंडेंसेड ड्रोप लेटन फोटोनिक मेटर लेकिन आपको स्लेबस में लिक्विड गैस सॉलिड प्लाज्मा भी इसी यही त अब देखें हम आते हैं जो हमने थम्लेल पर मेंसन किया है वो टॉपिक यह पर अध्याई यह एक है इसको आप जो आध्याई जो दो लिखा है इसको आप काड़तेंगे यह अध्याई एक है ठीक है अब देखिए भातिक तथारासाइनिक परिवरतन फिजकल एंड केमिकल देखें भातिक परिवरतन फिजकल चेंजमेंट है फिजकल चेंज आप कह सकते हैं देखिए जब किसी पदार्थ के भातिक गुड़ यानि अवस्था रंग आकार रूप आधि कुछ समय के लिए बदाल जाते हैं लेकिन किसी नए पदार्थ का निर्मान नहीं होता है भात परण हटाने पर वदार्थ पुन अपनी प्रारंबिक वस्था में आजाए जैसे कोई पुस्तक है यह जांप पुस्तक है आपने उसे हाथ से उठाया दूसरी जगार रख दिया यह हो गया आपका भातिक परिवर्दन फिर आपको उठाएंगे दूसरी जगार रख देंग जो कम हो में बाच री साघ्र Li ओर्गार जो हमें संब्सक्राइव कर देखते हैं इसकथा इन देख लजया देख लेंगे다면 लोहें चुंबग बनना मों का पिखलना से औरतीग का कोई अधु 50 कःगर आपका determination तो कैसे भी निकलेंगी कार्बन बोनो ऑक्साइड चैसे पर्फ का फिगलना पेड़ों की कटाई छंटा इसको प्रूनिंग कहते हैं नमक का जल में गोलना गन्ने के रसे सिर्के का बनना यह सारी चाहिए यह और टमपरेरी है यह मैंने पता ही और अस्थाई है कुछ समय के ल होते हैं यह हमेशा के लिए होता है यह रसाइनिक है तो और टाइप के लिए वह यह पर दिया और जो पदार्थ है वह बिल्कुल पदल के नए पदार्थ में आ जाएगा यह नहीं कि रंग वस्था अकार बदलेगा सिर्व भौतिक परिवर्तन की तरह देखिए यह अब आपका हो गया खताम अपका यह चैप्टर इतना ही था काफी छोटा चैप्टर रहें बहुत आसानी से इसमें रटना नहीं है सिर्फा कुछ समझना है उसके बास से आप उसको अपने सब्दों में लिए इसमें से कुछ कीवर्ड्स आप निकाल लेंगे ऐसे कुछ समय के लिए पर्मनेंट टंप्रेरी वह सारी चीजिए आप निकार लेंगे कुछ देखिए एक्जांपल सबसे मौत पूरे सबसे ज़्यादा कुछे चाता है मुंबत्ती का जलना और जो है आपका कपूर का उध्व पार्तन और बल्व का जलना सबसे ज़्यादा कु अब दोनों में अंतर देख लेंगे तो और अच्छे से याद हो जाएगा देखिए अब भॉतिक परिवर्तन में इस परिवर्तन में पदार्त के केवल भॉतिक गुण रंग अवस्ता अगार कुछ समय के लिए बदलते कोई नवीन पदार्त नहीं बलता है बताया हमने इस परिवर्तन हैं पदार के आंतरी लें अंतर नहीं आता है और अंतर आजयाता है और झिलता आख एक यज़ा अंतर की पूछा जाता है काफी अब देखिए इन परिवर्तनों में उस्मा प्रकास आधी उत्पन नहीं अशोसित इसमें उत्पन भी होता है अब देखिए जो हमने आप लोगों को बताया है आपने उस टार्गेट को एचीव नहीं किया है जो मैंने आपको इससे पहले इंटर्डमीडियेट की वीडियों बताता है देखिए आप वीडियो देखते हैं सब्सक्राइब करना वह आपकी जीमितार यह देखिए यह हमारे चैनल के ओडियंस में एनलेटिक्स में क्या दिया हुआ है वाच टाइम फ्रम सब्सक्राइबर्स लास्ट ट्वंटी एट डेज इसमें देखिए क्या आप लोगों की नौट सब्सक्राइब जो हमारे 89.7% वीवर्स हैं जो स्टूडेंट्स हैं वो सब्सक्राइब नहीं करते इस 10.3% ही सब्सक्राइब करते हैं चैनल को तो जो सब् चैनल से ही उनका जो पोर्ड पेपर में हाइस्ट मार्क गेन करने का जो ट्रीम है वो पूरा होगा ठीक है अब आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप पूरे यूट्यूब पर भटकेंगे काफी सारे चैनलों पर सब्सक्राइब कर लेते हैं तो वहां से जो है आपका आप नोटिफिकेशन आएगी अप क्लिक करके तूनल देख लेंगे टॉपिक भी सार्च करने की चिरुवात आपको नहीं पड़ेंगे तो पूरे यूट्यूब पर भटकते रह जाएंगे और मिलेगा भी नहीं आपको जल्दी इतने सिस्टेमेटिक वे में अब देखिए कि लगभग 90% लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं सिर्फ 10% लोग ही सब्सक्राइब करते हैं तो इसको आप जल करेंगे तो उसमें आपका जो प्रॉफिट होगा कि आपको सर्च भी नहीं करना पड़ेगाया यूट्यूब पर भटकना नहीं पड़ेगा जो 10.3% लोग समच चुके हैं तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं अब हमारी चैनल को अब देखिए हम अब क्लासेज जो है वो कंटीनियू करते हैं यह देखिए एक और बुक का मैंने हाँ पर फोटो घीच के आपर डाला हुगा है तो यह जो पिक्चर है इसमें हम देख सकते हैं सामान शरीर में तत्तों की औसत मात्रा यह देखिए जो हमारी बॉडि होती है उसमें तत्तों की मात्रा दिया गया देखिए वो तो टॉपिक आपका एक पेज में ही खतम हो गया है भहतीक और असानिक परितन यह देखिए आप ओक्सीजन 65% हो जाएगा कार्बन 18% हाइडरोजन 10% नाइट्रोजन 3% कैलसियम 2% फासफोरस 1% पोटेसियम 0.35% सलपर 0.25% सोडियम न एन ए क्लोरीन CL सलफर S पोटेसियम के फासफोरस P कैलसियम C A नाइट्रोजन N हाइट्रोजन H कार्बन C ओक्सीजन O तो ये सबी आप जो उसका प्रतीख है वो भी याद रखेंगे अब देखें magnesium 0.05% इसका mg होता है लोहा इसको फेरस कहते हैं लेटीन बासा में fe होगा और 0.004% अन्य में यानि जो अधर में होंगे इसके अलावा 0.046% ठीक है यह एक्स्ट्रा जानकारी हम आपको दे रहा है अब यह आपके बुक में नहीं है काफी सारे बुक से जो मैंने जानकारी आपर ली हुई अब देखें पृत्वी पर पाए जाने वाले प्रमुक तत्व एवा मुन का प्रतिसत तत्व दिया गया है और भू पतल में उसका प्रतिसत अब देखें आप यहाँ पर oxygen 46.60% silicon जो है यानि SI silicon इसका 27.72% aluminum इसका AL होता है प्रतीक इसका 8.13% और फेरस का 5% calcium का 3.6% sodium 2.83% potassium 2.59% magnesium 2.09% और titanium इसको titanium भी करते हैं यहाँ पर इसका TI होता है 0.44% hydrogen 0.14% यह ज़्यादा नहीं पुछा जाता है इसको सिर्फ यह जो है बेसिक है तो हम include कर दिये हैं जो introductory class में नहीं हो पाई थी अब देखिए यह सब मिला करोगा 99.14% यह जो 10 हो है यह 10 है उपर के और इसके अलामा जो का आप मिस्राड यह उसको पूरक कह सकते हैं जो अब देखिए यहाँ पर एक और पुस्तक से हमने यहाँ पर मैटर निकाला हुआ है यहाँ पर रसायन सास्त्र के मोल सिथान चुकि यह हमको पदार्त का लाती है जिस से हवा, जल, वायु, लकणी, लोहा, ताम भाइते हादी द्रवेमान यानि मास यह भी माता चुके हैं किसी वस्तु में विद्यमान द्रव की मात्रा जो होगी उसके परिमाड को उस वस्तु का द्रवेमान कहेंगे, किसी वस्तु, किसी भी पदार्थ में, किसी भी वस्ता में जो है द्रवेमान निशीत होता है, तत्व एनी एलिमेंट, तत्व वह सुध पदार्थ है, जिसका अब तक पदार्थ के किसी अने रूप में विभाजन नहीं हो सका है इलेक्ट्रानिक संरचना के अनुसार तत्ववपदार्थ है जिसके प्रतेक परमाडु का नाविकी आविस समान होता है जैसे हाइड्रोजन, कार्बन, लोहा, तांबा, इत्यादी अब तक 112 तत्वों की खोज कीचा चुकी है और 118 जो है वो हो चुका है अब इसमें 12 दिय वो सुचा लखोगा वीदूत और उस्मा का विठोष अवस्था में अघात वर्धनियानि मेलीयाबिल होते है और तने डक्टाइल होते है जैसे लोहा तांबा सोना चाहिए यह अघात वर्धनियता यह प्लास में कवर कर चुके है आप देख लेंगे अधात यह नोन मेटल ये जो हैं वीदित और उसमा कुछा लखोंगी जैसे गंधक आक्सीजन, फास्पोरास, ब्रोमीन, नाइट्रोजन नित्याद योगिक यानि कमपाउंद, योगिक वसुद पदार्थ है जो दो या दो से अधिक तत्नों के भार से भार के विचार से एक निश्चित अनुपात मेरा साइनिक साइयों के फल सरूप बनता है, जैसे H2O यानि जल एनसी, सोडियम क्लोराइड, यानि नमक, साधारा नमक जो होगा, मिस्रण, मिक्चर, वह पदार्थ, यहां पर आप देख सकते हैं मिस्रण क्या होता है, वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक असमान अनु सांत्रिक वीडियों दोरा अथवा, अब यहां में अलग किया जा सकता है, जैसे बारूद, गंजग, सोरा, कार्बन, मिस्रण, इत्याद, यह सभी आप नोट में लिखेंगे, क्योंकि यह बेसिक चीज़े हैं, आप देखें परमाड यानि एटम, किसी तत्तो का सूचिंद जो स्वतनत्रवस्था में नहीं पहे जाता है, परमाड का लाता है, और किसी तत्तो के सभी परमाडू समान गुण वाले होते हैं, आप यानि मॉलिक्यूल, किसी पदार का वा सूचिंदमकड, वा सूचिंदमकड, जो स्वतनत्रवस्था में रह सकता है, आप लाता है, दो दैए जो एटम यानि पर माड्व होगा इसके पर मार यानि और यानि उस्षे भी छोटा यानि उस्येख भी च्छोटा तो यह पदार का सुच्छृतम कर नहीं पाए जाता लेकिन रसानिक्रिया में भाग लेता है और अश्षे बीद रखींगे यह प्याद रखेंगे तत्त और योगी में अंतर अब आड़ू और परमाड़ू में अंतर एक चैप्टर या आड़ू तथा परमाड़ू उसमें हम डिसकस करेंगे डिफ्रेस्ट बीटून ऐलिमेंटश्च में और या कि योगी फिले के ऱाड़ितबी स्काहते ह। उसके वास एक ही पदार्थ और अडुों से बने रहते हैं, या शिर्फ एक ही पदार्थ को बना होता है ततों के भोतिक और रसाइम के गूड कर्यों योगेन से भूते हैं जो अनु होगा वो योगी का सुचम तमकन होता है और जो तत्व होगा वो परमाणु का सुचम तमकन नख़ major 3 जr उनके बारे में पूरा आप về मैंने रख दिया है इसको आप हमारे वर्बाच्प लेंगे और इसको आप नोट कर लेंगे ये पूरा में दिया हो है यहां पर दी हुई है यह सारी चीजें आप पर इंट्रूड की होई तो इनको आप लिख लेंगे ठीक है यह आप स्क्रीन सॉट ले लेंगे आप तो हमारे देखे अभी आप हमारे वर्सेप ग्रूप को जॉइन करेंगे वहां आपको पीडियोफ मिलेगे और नोट इसका आप बनाएंगे यह देखिए यह सारी चीजें जो है हमने एड कि हुई है इनको आप अपने नोट में लिख है तो यह क्लासिस जो है थोड़ी सी बड़ी हो चुकी है क्योंकि देखिए गौतिक और असानिक परिवर्तम तो थोड़ा ही था लेकिन यह जो मैंने बेसिक चीजे बताई यह आप याद रखेंगे जो इंट्रोड़क्टरी क्लास में नहीं हो पाई नहीं ठीक है तो यह ज इस नंबर जो है इसको मेंटेन करें और इसको आप इंक्रीज करेंगे ठीक है तो हम एक अगली क्लास में आपसे मिलते हैं एक अच्छे से और टॉपिक के साथ है ठीक है कल जो है हम आप लोगों को इसको आप जो आप देखने के और इसके पीडियाफ नोट के लिए मैंने बताया डिस्क्रिप्शन में जिसे ऐसा इकन बनाऊगा इस पर आप प्लिक करेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स उपनोंगा उसमें वाट्सेप ग्रूप लिखा होगा ज्वाइन माई वाट्सेब्र इसको आप ज्वाइन कर लेंगे और इसका नोट्स आपको कल यानि इसके दूसरे दीन ही मिल जाएगा और इससे आप प्रॉपर नोट्स बनाएंगे ठीक है तो हम अगले वीडियो में मिल लेते हैं थैंक्स फॉर रॉचिंग हैव नाइस टेए